आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेतरीन प्लान के जिसका साहज है 30 x 36 यह पूरा प्लान आप देख पा रहा होंगे स्क्रीन पर इसी मॉडल को आज हम डिसकस करने वाले हैं हमारे एक सब्सक्राइबर थे उनके कहने पर समॉडल को डिजाइन किया है 30 x 36 फिट में को आज हम इस्टिप बाइस्टिप डिसकस करने वाले हैं इसका ग्राउंड फ्लोर फ़स्ट फ्लोर और सेकिंड फ्लोर सभी डिजाइन किया है हमारे के सब्सक्राइबर काफी दुनों से कमेंट कर रहे थे 30 x 36 का प्लान चीए उनहीं के कहने पर समॉडल को डिजाइन किया ह और आपको पताना चाहूंगा अगर आपने वी तक इसमाल हॉस्ट प्लान को सब्काइब नहीं किया है दोस्तों जरूर कर लें क्योंकि यहाँ पर मैं आपको लेटेस्ट डेजाइन की वीडियो लगातार देता रहता हूँ जैसा कि आप देख भी पाते होंगे और हमारी ए आपसे 50% एडवांस लिया जाता है लेकिन पेमेंट अभी करें जब आपकी हमसे बात हो जाए तो यही पूरा प्लान 30 x 36 का आज हम बात करेंगे आप होई पेड़ सर्विच का अगर इस्तमाल करना चाहते तो वो भी करें तो सबसे पहले मैं इसको जूम करके आपको दिखा पार आप देख पार होगे जो सारोतर मैंने डिजाइन की है यह इसका सबसे टॉप का रेलिंग यह देखीगा और यह पूरा दिखीए डिजाइन त्री साइड क्लोजड है और यह देखीगा कार पार्किंगे श्पेश यह आपका यहां से स्लोप है जिससे आप कार अपनी रहा है जिससे आप हम बात करतें इसके ग्राउन फ्रोर की यह देखीए कि ग्राउन फ्रोर मैं जूम कर देता हूँ तो आपना कार कर रहा है यह देख देख जिया यह दो भी window है और main door है अगर हम बात करें तो ये इसका main door है ये एक window है जैसे हम main door से entry रटते हैं देखी कि आप अगर ऐसा देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर थोड़ा से space शूट है ये बारंधा डाइप का जो आप यहां से देख पार, यह किचिन अरिया है, यह आपका गेश्ट रूम है, जिसमें विंडो मैंने दिया है, और दोनों के गेट अंदर से हैं, दोनों के गेट अंदर से हैं, चाहिए वो गेश्ट रूम का हो, चाहिए वो किचिन का अरिया है, यह किचिन का अरिया था, एक गेस्ट रूम गए रिया था दोनों के इसके ज़ेश्ट बगल भी यह देखे का यहाँ पर स्टेर्स दी है तीन दो साइट से मौड़ा हुआ है क्योंकि जगए कम इसलिए यहाँ पर दो साइट से आपको मौड़ा पना है अगर आपको इस्टेर्स यहाँ नहीं बनानी है तो आप अपने इस्टेर्स यहाँ भी बना सकते हैं इसके बात की बात की बात करें तो पीछे दो बेट्डूम आपको मिल जाते हैं एक बड़ा सा हॉल टैप का यह देखिए बेट्डूम यह आपका बड़ा सा हौल है आंगन सा और एक यह बैड डूम सबसे पीछे मैंने यह कुछ इस पेस छोड़ा है दो से डाई फिट का जिसमें आप अपना जाल रखवा लेंगे छट से तो यहाँ पर बहुत ही प्रॉपर तैसी विंटलेशन होगा इस रूम में भी रोशनी आती रहेगी और यह आपका बातरूम का एरिया है जिसका मैंने डोर दिया और यह साइड में आपका लेटिंग है सेपरेट बना दिया है मैंने दोनों को अलग अलग यह बातरूम है यह तो यह आपको यहाँ पर तीन बातरूम मिल जाते हैं लेटिंग बातरूम सेपरेट, स्टेयर्स, कार पारकिंग, किशिन और आपका यह विंटलेशनल के यहाँ भी एरिया दिया है मैंने अकर आप जाल रखवाना चाहते तो बीच में भी जाल रखवा सकता है तो यह पूर यह स्पेस मिल जाए और अगर हम बात करें और डिजाइन पूरी सेम है वही आपका गेस्ट रूम मिल जाएगा वही आपका बैट डूम पीसे दोनों मिल जाएगे वही लेटिंग बातरूम और आपका स्पेस और यह आपके वही स्टेयर्स अब हम यह देखीगा पूरा यह के style थोड़ा रेलिंग को stylist बना दिया है जिसमें आप देखी है इसलिए इस मकान का look थोड़ा different हो जाता है और बेदरी लगने लगता तो यही पूरा प्लान था 30 x 36 का हमारे subscriber थे उनके कहने पर small code design किया आपको यह model जैसा भी लगा हो मैं comment करके करें अगर आपको हमारे model पश्चन दाते हैं तो प्लीज दोस्तों वीडियो को like किया करें और share किया करें whatsapp facebook कहीं पर भी यह आप हमारी paid service का भी इस्तमाल कर सकते हैं जैसा कि मुझा आपको बताया हमारा number आपको description में वाट्सप नंबर है आप हमारा पर contact करें उसमें दुस्तों paid user की contact करें क्योंकि मैं वापर paid service देता हूं तो प्लीज वीडियो को like करें और इसमाल प्लान को सब्क्राइब नहीं किया जिरूर कर लें थैंक्स वाह जी